बेटे से मिल लिया, लोक अदालत ज्वाइन नहीं कर पाया क्योंकि। सो फ्रेंड्स फाइनली एक बाप एक बाप का इमोशंस, एक बाप का स्ट्रगल, फाइनली Ankush Agnihotri, हाँ जी, जो लोग इनको देख रहे हैं, मैं पहाड़ी, आज मैं पहाड़ी फैमिली में जो चीजें चल रही हैं उनकी बात करने जा रही हूँ। और बहुत अच्छा लगा कि देर आए दुरुस्त आए, विजिटेशन राइट्स के बावजूद जो एक फादर अपने बच्चे से नहीं मिल पा रहा था, हाँ जी, तो Ankush Agnihotri का Video देखा और बहुत अच्छा लगा कि फाइनली Video आया और बेटे से मिल लिया, ठीक है। सो फ्रेंड्स, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल पे। अगर आप लोग फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। आप लोगों को जैसे पता ही है जो Preeto और Ankush का चल रहा है, बच्चे का बर्थडे था 10 तारीख को, दोनों ने अपने चैनल पे वीडियोस डाले। अ, Preeto ने हालाँकि अभी जो कोर्ट हियरिंग जिस दिन 11 तारीख को अपने बच्चे को उसके फादर से मिलवाना था, राइट, उसका अभी कोई Video अपडेट नहीं आया है। क्यों नहीं आया है, या हो सकता है लेट Video डाले, उनके चैनल पे एज सच कुछ नहीं है, लेकिन लास्ट Video सेलिब्रेशन के बाद हम निकल गए कोर्ट हियरिंग के लिए, वो Video जरूर डाला है। हालाँकि उस Video को भी, अ, पहले अपलोड किया था, फिर डिलीट करके कुछ पोर्शन एडिट किया है और उसके बाद दोबारा से डाला गया है। रिसेंट वाला जो Video जहाँ पे, ठीक है, Ankush और, अ, सिद्धार्थ जब कोर्ट गए हैं, मिले हैं, उससे रिलेटेड अभी कोई उनका Video नहीं आया है। तो देखते हैं आने वाले टाइम पे क्या डालती हैं, क्या वाकई वो Video डाला जाएगा या नहीं डाला जाएगा। लेकिन उनके भाई ने जरूर Video डाला। तो लोगों का तो ये भी कहना है कि भाई जब तुम लोगों ने उसको Video में दिखाते नहीं हो, ठीक है, और कहते हो कि उसकी लाइफ अलग है, उसको हम लोग प्राइवेट रखेंगे, सोशल मीडिया पे नहीं दिखाएँगे, तो उसके बर्थडे से रिलेटेड कंटेंट तुम क्यों डाल रहे हो। और कल मतलब Preeto का तो Video नहीं आया, लेकिन भाई का जरूर Video आया जहाँ पे वो कह रहा है कि मैं बाप बन के, मैंने, अ, मामा बन के फर्ज निभाया, बाप बन के फर्ज निभाया, बेटा बन के फर्ज निभाया। और पूरी Video में वहाँ पे पहुँच के, इनकी वाइफ की भी तबीयत खराब थी, जिस तरह से चीजें उन्होंने कवर करी। एक चीज थोड़ी सुनने में अच्छी नहीं लगी जब Preeto बोल रही थी कि लोग घूमने जा रहे हैं और हम लोग देखो क्या करवाने जा रहे हैं, हम लोग का कल का दिन तो अच्छा था, लेकिन चलो इस तरह से बोला गया तो वो चीज अच्छी नहीं लगी। एक बाप के दिल से पूछो, एक दादी के दिल से पूछो, लेकिन कहते हैं ना कि अगर अंत भला तो सब भला, ठीक है। जो विजिटेशन राइट्स मिले थे जिसके एक फादर ने, है ना, मतलब कितनी मुश्किल से कहते हैं उसको बच्चे से मिलने के लिए उसने कोर्ट से विजिटेशन राइट्स लिए। और ये लड़ाई आज की नहीं है, जो लोग इनको फॉलो कर रहे होंगे उनको पता होगा, ठीक है। लेकिन बहुत अच्छा लगा जब मैंने आज उनका Video देखा, जिस तरह से अपनी मदर के साथ, है ना, मदर ने भी सुबह पराठे वगैरह बना दिए थे।
आंटी जी ज़्यादा लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल नहीं कर पाती, इनफैक्ट आज भी उनकी तबीयत खराब हो गई, लेकिन कहते हैं ना कि अपने मिट्ठू के लिए, हाँ जी, अपने ग्रैंड चाइल्ड से मिलने की सोची इतनी खुशी थी कि वो गई भी और नया सूट पहन के गई, और दोनों दादी अपने पोते से मिली, मिट्ठू से, और जो फादर है वो अपने बेटे सिद्धार्थ से मिला। ठीक है, हालाँकि देखिए फोटोज वीडियोस कुछ शेयर नहीं किया है इनके, ठीक है प्राइवेट मोमेंट्स हैं अपने बच्चे से मिलके, लेकिन यस जिस तरह से वो बता रहे थे, नीचे कमेंट सेक्शन में भी सब लोग यही कह रहे हैं कि हम लोगों को ऐसा लग रहा है कि हम लोग ही मिल लिए, क्योंकि बहुत टाइम से एक फादर का स्ट्रगल देखा है लोगों ने, ठीक है, उनके आँसू जो बहते थे अपने बच्चे के लिए, उनका दर्द लोगों ने समझा है। खैर जो Cycle गिफ्ट लेके गए थे, जो अपने बच्चे सिद्धार्थ के लिए वो लेके गए, कड़ा लेके गए हैं चांदी का, चेन लेके गए हैं, और जो बच्चे के लिए अलग से जो गिफ्ट पूरा रैप करवाया था जिसमें बच्चे के लिए बहुत सारे गिफ्ट्स, चॉकलेट्स वगैरह भी थे। हालाँकि कुछ मेरे सब्सक्राइबर्स जो न्यू ऐड हुए हैं, I don't know इनको देखते हैं नहीं देखते, लेकिन मैं यहाँ पे कहूंगी कि आप प्लीज देखिए, आपको भी समझ आएगा कि मैं किस आ, किन इमोशंस की बात कर रही हूँ। बहुत अच्छा लगा, ठीक है। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं हमारे सोसाइटी में, या कहने कहना चाहिए सोशल मतलब समाज में, जहाँ पे कुछ चीज़ें एक फादर के साथ भी गलत हो रही हैं। बच्चा छीन लिया जाता है, ठीक है, बच्चे को वेपन बना के तड़पाया जाता है, दादी को तड़पाया जाता है, ठीक है। ऑल इन्होंने केसेस भी लगा रखे हैं, खैर उन केसेस का तो क्या होता है ये तो हमें समय ही बताएगा, लेकिन आज का Video बहुत अच्छा लगा। और जिस तरह से वो चंडीगढ़ गए थे, वहां पे इन्होंने रूम लिया है होटल का, इनकी मदर की तबीयत खराब थी, ऊपर से मामा जी की भी तबीयत ठीक नहीं है, उनको देखने गए हैं। उन्होंने सोचा वहीं से वहीं चंडीगढ़ होते हुए बिलासपुर गए थे ये कोर्ट में, जहां पे आज बच्चे से मिलना था इन्हें। तो खैर Preeto का Video भी नहीं आया है, हम वेट कर रहे हैं उनके Video में क्या बताती हैं। लेकिन जो आज Ankush के फेस पे स्माइल थी और उसने खुद बोला है कि मैं बहुत खुश हूँ, तो मैं कॉन्ग्रेचुलेशंस देना चाहती हूँ। बाकी यस जो Cycle है, देखिए जो मेन गिफ्ट था, जिस तरह से Ankush ने बोला है कि हाँ वो गिफ्ट Cycle से बहुत खुश हुआ, वो नींद में था फिर भी कह रहा था हाँ Cycle मुझे चाहिए। तो बच्चों को देखिए, कहते हैं ना कि बच्चों के लिए आपने जो गिफ्ट खरीदा और बच्चे को पसंद आ जाए, इससे अच्छा कुछ हो नहीं सकता। तो वो गिफ्ट किस तरह से गाड़ी में शायद जो उनका Preeto का भाई जो गाड़ी लाया था उसमें नहीं आ पाई थी Cycle, तो ये शायद आज कह रहे थे कि मैं किसी तरह पहुंचा दूंगा, तो वो Cycle जल्दी से जल्दी पहुंच जाए बच्चे तक, ठीक है। और हो सकता है Ankush दोबारा मिले आज, तो खैर वो तो Video आने पे ही हमें पता चलेगा। लेकिन यस दादी भी बहुत खुश हुई जिस तरह से Ankush बता रहे थे कि मेरे पास तो आया ही नहीं, वो सोच रहा था पता नहीं ये कौन है। थोड़ा दुख होता है कि आज उस बच्चे को शायद ये बताया नहीं गया, लेकिन हाँ आज की Video में Ankush ने बोला कि मैंने बताया कि मैं तुम्हारा पापा हूँ, ठीक है, दादी ये तुम्हारी दादी है, तो सुन रहा था, देख रहा था, लेकिन मेरी गोदी में नहीं आया, दादी के पास आ गया, क्योंकि कहते हैं ना वो फीमेल शोल्डर है, तो अच्छा लगा। और ये भी बोला गया कि उन लोगों ने कोऑपरेट किया, ठीक है, उन लोगों ने अगर सुबह से आ, वो लोग आ चुके थे, मैं ही खुद लेट हो गया, लोक अदालत का खैर इन्होंने लिखा है अपने टाइटल में कि ज्वाइन नहीं कर पाया, लेकिन अच्छा लगा उसको मिलके और बहुत खुश थे। बाकी अब मेरे ख्याल से एक और Video आएगा जहाँ पे ये फुल अच्छे से अपने इमोशंस बताएँगे, क्योंकि अभी ये होटल में थे, वहाँ से एक शॉर्ट इनका ज़्यादा बड़ा Video नहीं था, छोटा ही दे पाए थे। और कल शायद मतलब आज शायद फिर से ये मिल पाए तो अच्छी बात है। कहते हैं ना कि बच्चे को भी अब धीरे धीरे जितना ये मिलेंगे, क्योंकि देखिए कोर्ट के हिसाब से अगर हर महीने दो बार या कितने बार भी इनको अलाउड होगा, उस हिसाब से मिलेंगे। बहुत टाइम से विजिटेशन राइट्स मिले हुए थे, लेकिन नहीं मिल पा रहे थे, तो बहुत अच्छा लगा देख के। और साथ साथ ये भी बोला उन्होंने कि वो लोगों ने कॉपरेट किया, उल्टा मैं थोड़ा लंच मतलब आफ्टरनून के बाद पहुँचा था वहाँ पे, और सब कुछ अच्छे से हुआ और बच्चे से भी मिले, दादी भी बहुत खुश थी अपने मिट्ठू से मिलके। तो फ्रेंड्स ये था Video, और अगर आप लोगों को Video अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। बाकी एक फीमेल का शोल्डर दादी के पास आके उसको अच्छा, और देखिए कहते हैं ना कि वो दादी है उसकी, तो उसको देखा मतलब कितना कुछ किया है उस दादी ने। वो इतना छोटे से ही इस घर से चला गया था, उसकी माँ उसको छीन के चली गई थी, ठीक है, बाप बच्चे को प्यार नहीं कर पाया। तो आज का दिन सही में मतलब बहुत खुशी हुई, काफी लोग बहुत खुश हैं और लोग आशीर्वाद दे रहे हैं कि आपने बस ये बोला, हम इसी को सुन के बहुत खुश हैं। बाकी छोटी दीदी यानी Preeto का Video क्या वाकई कब आएगा, ठीक है, क्या ये वाला Video जिसमें बच्चे को मिलाया गया है बाप से, ये अपने चैनल पे अपलोड किया जाएगा? और आज जो Cycle आ, बच्चे तक पहुंचाई जाएगी, तो क्या सिद्धार्थ अपने पापा की दी हुई Cycle से खेलता हुआ हमें दिखेगा? ये तो इनके Video में ही पता चलेगा, राइट। बाकी उधर जो बग्गा मामा है, हाँ जी उनको बग्गा बोलते हैं सब लोग, तो उसने भी फर्ज निभाया। उनका भी काइंड ऑफ Video मैं आज पॉजिटिव ही कहूंगी, जिस तरह से उन्होंने बोला कि मैंने हमेशा फर्ज निभाया है, आप लोग कहते हैं कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं निभाता हूँ, मैं हमेशा सबका ध्यान रखता हूँ, फोन भी करता रहता हूँ बराबर से। एक थोड़ा सा लोगों के दिमाग में था जब बीच में छुटकन्नी दीदी यानी Preeto ने अपने Video में एंड में बोला था, जिस दिन नेक्स्ट डे मिलने जा रहे थे, उन्होंने थोड़ी गलतफहमी मतलब एक तरह से कहा था कि अभी कुछ इमरजेंसी आ गई है, हो सकता है हम लोग कल ना जाएँ। इसके बाद काफी इनके ही सब्सक्राइबर्स, इनफैक्ट इनके ट्रू सब्सक्राइबर्स भी इनके अगेंस्ट हो गए थे। सब लोग यही कह रहे थे कि तुम अगर कल नहीं गई तो तुम गलत करोगी, ठीक है, ये गलत है, तुम सिर्फ पागल बना रही हो, एक बाप को तड़पा रही हो, एक दादी को तड़पा रही हो, ठीक है। अब वो क्यों इन्होंने इमरजेंसी बताई, एक्चुअली में क्या हुआ था जो इन्होंने बाद में बोला है नेक्स्ट Video में जब ये जा रही थी, अब इनका जो रिसेंट Video जो है चैनल पे कि काफी लोगों को कल अच्छा नहीं लगा, लोग मुझे ऐसे बोल रहे थे, लेकिन काफी चीजें हम यूट्यूब पे नहीं बता सकते, हम सिर्फ थोड़ी चीजें बता सकते हैं। खैर कौन सी इमरजेंसी थी अभी तक इन्होंने रिवील नहीं किया, इनके Video के आने के बाद ही पता चलेगा। खैर लोग तो इसी चीज से खुश हैं कि इतने टाइम से जो एक जंग थी, एक फादर की, बाप की जंग थी अपने बच्चे को देखने की, मिलने की, सोचिए कितना कम मिल पाता है, उसके भी कितने इमोशंस हैं, है ना। और बहुत अच्छे से सेलिब्रेशन इन्होंने किया था अपने घर पे, बच्चों को बुला के, बुआ आई थी और दादी और सारे इनके जो कजन्स हैं, बच्चे, सबने बहुत अच्छे से पेस्ट्रीज वगैरह थी और जो चॉकलेट्स वगैरह सब कुछ अरेंज किया था। उधर Preeto ने भी वहां पे सेलिब्रेशन हुआ तो था, लेकिन सबका अलग स्टाइल था, उनका थोड़ा अलग स्टाइल था। वहां पे भी बच्चे हालांकि थे, ठीक है, और समोसे वगैरह अरेंज किए, तो अपने लेवल पे उन्होंने कहा था कि मैं बेस्ट कर पाई हूँ। अच्छा ये लगा कि इस बर्थडे वाले दिन तो नहीं, लेकिन नेक्स्ट डे जो एक फादर है ना, जो इतने टाइम से, बच्चे को भी अच्छा लगा होगा कि यस, शायद उसको पता नहीं है ये कौन है, मेरे पापा हैं नहीं है, लेकिन यस आज जिस तरह से बताया गया कि मैंने बताया कि मैं पापा हूँ, तो धीरे धीरे जितने बार वो मिलेगा उसे पता चलेगा कि ये मेरी दादी हैं, ये मेरे पापा हैं, राइट। तो फ्रेंड्स आपको कैसा लगा Video, आप लोग भी नीचे ज़रूर लिखिएगा। और कमेंट सेक्शन में काफ़ी लोग बहुत मतलब खुश हैं इस चीज़ से, जो लोग चाहते थे, जो वेट कर रहे थे। बाकी छुटकन्नी ने Video क्यों नहीं डाला, ये सोचने वाली बात है, राइट। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट Video में, और अगर Video अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Bye bye and thank you.